ये सामने ही चौक है और चौक को भी सजाया हुआ है बिल्कुल, क्या बात है। तो अभी तो खैर भीड़ नहीं है, आज तो थर्सडे है तो इतनी भीड़ शीड़ नहीं है। ये सामने एंट्री इसकी इस प्रकार से है। गाड़ी की पार्किंग रोड पे ही है, इस बार कोई स्पेशल पार्किंग नहीं है। लास्ट टाइम मुझे याद है मैं आया था, सौ रुपये पार्किंग थी, तो मैं वही सोच रहा था यार, क्योंकि सौ रुपये थोड़ी महंगी हो जाती है ना, बट खैर ठीक है, अभी करनी भी पड़ती है क्योंकि साल में दो से तीन मेले अटेंड करता है। ये देखिए भव्य मेला रामलीला और भव्य मेला दो अक्टूबर से लेके पंद्रह अक्टूबर तक रहेगा। शाम को पाँच बजे शुरू होता है, रात में बारह बजे बंद हो जाएगा। एड्रेस है sector 10 Dwarka Ramlila ग्राउंड, ठीक है। इसके पास में ही सेक्टर ग्यारह dwarka ramlila ग्राउंड है, वहाँ पे भी मेला लगता है, वहाँ पे मैं दो चार दिन में जाऊँगा। ये सिक्योरिटी चेक इन करते ही जैसे आप आएंगे, वहाँ सामने सिक्योरिटी चेक इन हो रहा था, जैसे ही आप आएंगे, आज मैं क्या करता हूँ आपको लाइन से पहले सारे झूले दिखा देता हूँ, फिर आपको थोड़ा खाने पीने का सामान दिखा देता हूँ, फिर थोड़ा सेल आइटम जो सामान परचेज वर्चेज हो जाता है वो दिखा देता हूँ। ये आप देखें यहाँ पे, ये बच्चों का इस तरीके से हंड्रेड रुपये की टिकट है, मैक्सिमम झूलों की हंड्रेड रुपीज़ की टिकट है, कुछ की दो सौ रुपये की टिकट है, सौ और दो सौ दो ही रेंज है। ये मेरी खूबसूरत बीवी और प्यारी सी बच्ची घूम रहे हैं यहाँ पे मेरे आसपास। तो चलिए शुरुआत किया जाए। ये वाला झूला जैसे मैंने बताया <clears throat> ये बच्चों के लिए पानी में इसमें बैठ के बोटिंग शोटिंग हो जाती है। ये हंड्रेड रुपीज़ आपको कॉस्ट करेगा, ठीक है। This is the first ride, first झूला हो गया यहाँ पे। सेकंड आप ये देखें, ये भी हंड्रेड रुपीज़ का था। ये इस तरीके से गोल गोल घूमता है, तो मैं तो खैर बैठता नहीं उनमें, मुझे तो डर लगता है भैया। <laughs> अब सबका अपना अपना माइंडसेट होता है, मुझे I feel very scared and vomiting sort of होता है। ये वाला, ये भी हंड्रेड रुपीज़ का है। ये मैं ऊपर आ गया था वीडियो बनाने के लिए ना, तो भैया आ गए, ये कहते भैया आप नीचे चले जाओ प्लीज़, मालिक डांटेंगे। मैंने कहा ठीक है। ये आ गया रेंजर झूला, ये भी हंड्रेड रुपीज़ का था। ये मैं आपको ऊपर के तरीके दिखाता हूँ। ये जो ऐसे फ्लिप होता है बिल्कुल इस तरीके से, बाप रे मेरे को तो इसमें भी बहुत डर लगता है यार। तो ये वाला भी हंड्रेड रुपीज़ का है, अगर आप बैठना चाहें you can enjoy this ride as well. ये आ गया अपना वही कोलंबस, आप देख पा रहे हैं सामने, ये भी हंड्रेड रुपीज़ का है। ये जो आगे पीछे टू एंड फ्रो घूमता है, कोलंबस आ गया। इसके साइड में ये जायंट व्हील, इस पर अभी रौनक शौनक नहीं है, ये बाद में वीडियो के नेक्स्ट सेक्शन में आप देखेंगे। ये भी हंड्रेड रुपीज़ का है, जायंट व्हील हो गया। लंदन आई याद आता है मेरे को इसका हमेशा देख के। ये वाला भी हंड्रेड रुपीज़ का है। रेट इनके थोड़े से ज़्यादा लग रहे थे मुझे, बट ठीक है, अब क्या कर सकते हैं यार। ये वाला भी बच्चों को आप बिठा सकते हैं इस पर। ये हॉन्टेड हाउस आ गया यहाँ पे, ये भी हंड्रेड रुपीज़ की टिकट थी इसकी। हॉन्टेड हाउस में अब मैं बच्चों के साथ तो यार मैं तो जाता नहीं, वो उनका टिकट काउंटर है, तो आप ये देख सकते हैं कैसा लगेगा, मज़ा आएगा नहीं आएगा। इसकी भी हंड्रेड रुपीज़ की टिकट है। ये वाला भी झूला, पता नहीं इनके नाम तो मुझे झूलों के नहीं पता, एक दो ही पता है बस, वो जायंट व्हील और कोलंबस जो दो सबसे बेसिक होते हैं उन्हीं के नाम मुझे पता है। ये वाले की भी हंड्रेड रुपीज़ की टिकट है। ये आगे पीछे होता है, सीट्स मूव करती हैं इसमें। और वो सामने एक और आ गया जायंट व्हील, उसकी तो वही सेम हंड्रेड रुपीज़ है। ये बेसिकली रेक्टेंगल में है, जिसको हाफ रेक्टेंगल मतलब एल शेप में झूले हैं, वही रिपीटेड एल शेप में दोबारा है। लास्ट टाइम भी मैं यहाँ आया था तो सेम सीन था। ये वाला भी हंड्रेड रुपीज़ है। कार राइड, मेरी बच्ची तो अब बैठ ही नहीं रही, पता नहीं पिछली बार से। अभी सेक्टर तेरह का, तेरह का भी Dwarka में मैंने वीडियो कैप्चर किया था, तो वहाँ पे भी नहीं बैठ रही थी। ये जायंट व्हील है, और जायंट व्हील के साइड में ही एक फ़िश का इक्विपमेंट सॉर्ट ऑफ है, मतलब फ़िश है, छः फुट लंबी मछली भी है उसमें, मैं आपको दिखाता हूँ, वो अलग से कैप्चर करता हूँ मैं। ये फिर आगे झूले, सौ रुपये दा, सौ रुपये दा, आ जाओ बै जाओ बै जाओ बै जाओ, आ जाओ Delhi टू जलंधर, Delhi टू जलंधर, आ जाओ बै जाओ बै जाओ। <laughs> तो ये डक्स बनी हुई है इसमें। और ये कह रहा था मैं, जैसे इसमें ना छः फुट की मछली है, सौ रुपये की टिकट है, वो भाई साहब सामने बैठे हैं, वहाँ पे टिकट लगती है, जो मैडम बैठी हुई है सामने, यहाँ से आपकी एंट्री है, दरवाज़ा इसके साइड में। ये एरोप्लेन पे बैठ जाओ तुसी, डक पे पहले डक पे बिठाया आपको, अब तुसी आ जाओ इधर एरोप्लेन विच बैठ जाओ तुसी। ये इसकी सौ रुपये की टिकट है, सौ रुपये की टिकट देखें और बैठें एरोप्लेन पे। ये हाथी आ गया, हाथी पे बैठ जाएँ, सौ रुपये की टिकट है, ठीक है। हाथी से तो द पोचर करके वेब सीरीज़ आई थी अभी अमेज़न प्राइम पे, वो याद आ गई मुझे। ये देखें आप एक और, इसका भी नाम नहीं पता, ये भी अक्सर होता ही है, most these are like most common झूले। इसकी भी सौ रुपये की टिकट है, इस पर आप बैठ सकते हैं, मज़े शज़े कर सकते हैं। ये इस तरीके से जाएगी, यहाँ से घूमते हुए पीछे से फिर वापस आपको ला के यहीं रोकेगी। ये आ गए फिर से प्लेन श्लेन का नज़ारा देखो आप, ये प्लेन है, सामने वही हाथी आ गए। ये एक पापा अपने बेटे को घुमा रहे थे, इनका प्यारा सा बच्चा बैठा हुआ था। ये सामने वो झूले शूले हैं, तो बढ़िया माहौल बना हुआ है। यहाँ पे ये फिर से आ गया वो जायंट व्हील, ये थोड़ा सा लाइट की रिफ्लेक्शन होती रहती है। ये भी झूला है सौ रुपये का, ये गोल गोल घूमता है, ये तो बिल्कुल बेसिक वाला है, थोड़ा सा आगे पीछे होता है, इस पर आप बैठ सकते हैं। ये ट्रेन चल रही थी, इसकी भी हंड्रेड रुपीज़ टिकट थी, इस पर आप झूले शूले झूल सकते हैं। तो ये सब सीन है यहाँ पे। एक अंकल जी थे, वो बहस कर रहे थे उससे कि पचास रुपये कर दो, तो थोड़ा सा मुझे ख़राब लग रहा था इस तरह से, क्योंकि एक फ़ादर है बेचारा, उसको घर चलाना है, उसको बीवी का भी शौक़ पूरे करने हैं, बच्चे को भी, बच्चों को भी करना है, ज़िम्मेदारियाँ बहुत होती हैं ना एक बाप के ऊपर, चाहे वो अर्निंग है या किसी भी सोर्सेज से अर्निंग कर रहा है। तो मेरे को बड़ा ख़राब लगा, दुख हुआ वहाँ पे। ये सामने जायंट व्हील आप देख सकते हैं, खूबसूरत जायंट व्हील। खैर छोड़े, भगवान उनको सुखी रखें। अब क्या कर सकते हैं, अब जीवन में इतने दुख है कि भैया अब क्या कर सकते हैं, तो जीवन का part and parcel of life है। खैर छोड़ें उसको, मेले का यहाँ सुखों का माहौल है, छोड़े नेगेटिव चीज़ें। I am sorry, मैं ऐसी बात लेके आया। ये फिर से हंड्रेड रुपीज़ की टिकट है, आप ये घोड़ा सवारी कर लें, आप घुड़सवारी कर लें, हॉर्स राइडिंग। ये आ जाए आप फिर से, इसकी भी सौ रुपये की टिकट है, इस पर बैठ जाओ, ये गोल गोल घूमता है। तो दुनिया भर के झूले इस प्रकार का मैंने फर्स्ट टाइम देखा। ये वाला मस्त लगा मुझे, इसकी हंड्रेड रुपीज़ की टिकट है। ये कार, ये मॉल्स वॉल्स में होता है ना ज़्यादातर, कार राइडिंग बोलते हैं, कार स्केटिंग सॉर्ट ऑफ जो भी है, ये सेफ भी है, सही है, ये मुझे सही लगा। तो ये आ गया फिर से, ये ऊपर नीचे जाता है, इसकी भी हंड्रेड रुपीज़ की टिकट, इस पर कोई नहीं बैठा हुआ था, अभी लाइट शाइट भी नहीं चल रही थी इसमें, तो ये बेचारा सुनसान अकेला पड़ा हुआ था, मतलब ऐसा समझे अपनी गर्लफ्रेंड का वेट कर रहा है झूला। <laughs> ये आ गया, ये कोलंबस का छोटा वर्जन आ गया बच्चों के लिए, इसकी भी हंड्रेड रुपीज़ की टिकट है, छोटा कोलंबस। ये आ जाओ फिर से, जीप पे बैठना है आपने, जीप पे बैठने का दिल है, दो दो स्टेयरिंग व्हील है, क्या बात है, ऐसी गाड़ी जिसमें दो दो स्टेयरिंग व्हील, वेरी नाइस। ये आ गया, ये फिर से ये अलग वाली जीप आ गई, वो बेसिक थी, ट्रेडिशनल बेसिक मॉडल, ये एडवांस मॉडल आ गया। जैसे गाड़ियों के भी होता है ना, होंडा मेज़ का बेसिक मॉडल, होंडा मेज़ का एडवांस मॉडल, वैसा समझ लें। ये फ्लूट वगैरह बिक रही है यहाँ पे, बांसुरियाँ। इसका प्राइस पूछना भूल गया यार, प्राइस मुझे पूछना चाहिए था ताकि मैं आपके सामने रखता, क्योंकि मैंने जियाना के लिए खरीदी थी अभी जन्माष्टमी पे। ये आ गया कृष्ण चूरण और सुपारी, क्या बात है, जयपुर चूरण, क्या बात है।
राजस्थान से चूरन आए हैं, देखें आप, कुछ अच्छा लगे तो आप, अगर आप यहाँ पे विज़िट करें तो आप खुद आके देखिएगा, महसूस कीजिएगा, चीज़ें अच्छी लगे तो परचेज़ कर लीजिएगा। ये बच्चों के टॉय सेक्शन हो गए, ये बॉल्स आ गई छोटी छोटी बच्चों की छोटी छोटी बॉल्स। ये सांप है, ओ तेरी सांप। ये तो कुछ झूले मेरे ख्याल में कुछ ये जो खिलौने होते हैं ना, ये ही घूमते रहते हैं हर झूलों में। अभी पिछले हफ्ते मैंने चैनल पे डाला हुआ है सेक्टर 13 dwarka mela, वहाँ पे भी सेम झूले थे। ये मस्त था, south Indian papad, taste of Madras, क्या बात है। ये पापड़ सारे सैम्पलिंग के लिए थे कि आप Free में खाएं, आराम से सैम्पल चखें, अच्छा लगे तो परचेज़ करें। तो ऐसी सामने एक अचार का सेक्शन था, वहाँ पे भी सैम्पलिंग थी। इंटरनेशनल बेस्ट सेलर बुक्स दो सौ रुपये मिल जाएंगी आपको। ये किताबों के शौकीन जो लोग पढ़ना चाहते हैं, जिनकी इज्जत करनी चाहिए और करते भी हम, तो आप भी करें। तो जो पढ़ने के शौकीन हैं उनके लिए, क्योंकि आप जितना आप पढ़ेंगे उतना आपका दिमाग विकास होगा आपका। सिर्फ किताबें मतलब वैसे टेक्स्ट बुक्स नहीं कि स्कूल कॉलेज की, वैसे भी बाहर पढ़ना चाहिए। राम के लड्डू मिल रहे हैं यहाँ पे। पहले मेरे को लगा पकौड़े और मिर्ची बोंडा है, बट ये देखें मूंग दाल राम लड्डू, क्या बात है। Delhi में तो राम के लड्डू बड़े मशहूर होते हैं। ये मैट्स, रग, कार्पेट्स वगैरह हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे कोई अटेंडेंट सा था नहीं, या तो उन्होंने देखा कि यार ये बंदा वीडियो बना रहा है, इसको क्या बताना है, इसने परचेज नहीं करना। <laughs> ये चाउमीन अड्डा हो गया यहाँ पे। आए हाय, भूख शूख लग जाती है यार ये सब चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें देख के, क्या बात है। मोमोज़ रखे हुए हैं, स्प्रिंग रोल रखे हुए हैं। अच्छा चलो रेट लिस्ट देख लें आप। हॉट पॉइंट इसका नाम है, रेट लिस्ट है। पिज़्ज़ाज हैं, small, medium, large, chilli potato, veg momos, veg Kurkure momos, veg fry momo, paneer momo, paneer Kurkure momo and so on. Dwarka Shri Ramlila society आपका हार्दिक स्वागत करता है, आइए अंदर। ये मेले के बीचों बीच में ना, आ, मतलब इसके बीच से ही एंट्री हो जाती है। यहाँ पे बेसिकली आपकी रामलीला होती है और आप यहाँ पे रामलीला स्टेज भी बनाया हुआ है सामने, और रावण का जो दहन होगा, जो भी मतलब आग लगाई जाती है रावण को, तो वो आप सामने देख सकते हैं रावण। ऐसा कह रहे हैं कि Sector 10 में इस बार 211 फीट का रावण है, उसका भी वीडियो मैं बना के एक दो दिन में जाऊँगा and I shoot a video over there. वो वहाँ पे सामने that's the stage जहाँ पे रामलीला ऑर्गेनाइज की जाएगी and these are the sitting arrangements. You can come over here, you can sit over here, you can enjoy the Ramlila, have a beautiful view, have a beautiful evening with your family and friends and go back home with like lots of lovely memories. तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, ठीक है। लाइटिंग वाइटिंग पूरी है, पुलिस का बंदोबस्त अच्छा था। पार्किंग मेरे को समझ नहीं आई, मैंने तो रोड भी लगा दी थी क्योंकि लाइन से गाड़ियाँ लगी हुई थी, but back of the mind में टेंशन रहता है यार चालान ना हो जाए, उससे तो बढ़िया बंदा पैसे पे करके पार्किंग कर दे। ये आप देख सकते हैं लिट्टी चोखा बन रहा है, ये लिट्टी चोखा खाया आपने? नहीं खाया? बिहार की क्विजीन है तो इसे भी एक बार ट्राई ज़रूर करें। ये भाई साहब बना रहे थे, देखें आप सामने लिखा हुआ है माखन बिहार का, क्या बात है, लिट्टी चोखा। अच्छा ये है देखो कृष्णा केटरर्स, ये लाइन से बिल्कुल आपको दिखेगा। देखो मैंने लेंस चेंज किया है, ये पूरा लाइन से। इसका भी एक काउंटर है, मैं आपको दिखाऊंगा। वहाँ पे आपको टोकन लेना है क्योंकि इनके पास पैसे नहीं देने। मैं समझ रहा था इनके पास पैसे देने हैं, पे आपने खाना है। फिर मेरी वाइफ I, she told me कि नहीं ऐसा नहीं है, इनका वहाँ काउंटर लगा हुआ है और वहाँ पे आप वहाँ पेमेंट करें, वो टोकन आपको देंगे, यहाँ पे आप खाएँ। जैसे ये भल्ली पापड़ी चाट था, भल्ला पापड़ी चाट है, पीछे गोलगप्पे थे सबसे स्टार्ट में, ये आ गया दही भल्ला पापड़ी चाट, और इस तरीके से है। ये ऊपर थोड़ी सी ना लाइट फ्लक्चुएट सी हो रही है हल्की हल्की। ये आलू टिक्की आ गई, आलू टिक्की देव साहब ਨੂੰ बहुत पसंद है भाई साहब।
बहुत पसंद है। आलू टिक्की का तो मज़ा ही अपना है। ये पाव भाजी शाव भाजी सेक्शन आ गया इस तरीके से। जैसा मैं कह रहा था ना, this is the cash counter. यहाँ पे आपने टोकन पेमेंट करके टोकन लेना है, वो सामने आप स्टॉप करके पॉज करके जूम इन कर सकते हैं। These are the various items जो कि आप खाने पीने की जो आइटम्स हैं आप यहाँ पे परचेज़ कर सकते हैं। उनका टोकन लेना है और सामने उधर जाके आपने दे देना और आपको खाने पीने का जो दिल करेगा ना, ये कृष्ण केटर्स केटर्स यहाँ पे जो दिल करेगा वो आप बढ़िया बेहतरीन खाएँ पिएँ। और घर जाके बीवी को परेशान नहीं करना किसी ने कि भैया आप खाना बना दो, यहीं खा पी के जाना है आपने। <laughs> अब क्रॉकरी सेक्शन दिखाते हैं थोड़ा सा। ये अचार के डब्बे हुआ करते थे बचपन में, हमारी दादी रखा करती थी रोहतक में ऐसे बड़े बड़े डब्बों में अचार। ये क्रॉकरी सेक्शन हो गया। आ, ये प्लांट्स व्लांट्स भी रख सकते हैं आप इन सब चीज़ों में। साइड में अगर आप देखें तो दिखेंगे आपको ये आ, जो बालकनी में हम रखते हैं पौधों वौधों के लिए, वो सब भी है। कप्स वगैरह हैं। और पास आते हैं और कप्स वगैरह देखते हैं डिफरेंट। ये अभी हाल फिलहाल में हमने लास्ट वाले सेक्टर तेरह वाले मेले से लिए थे दो कप। तो वाइफ यहाँ पूछ रही थी, यहाँ एक सौ बीस रुपये का दे रहा था वो। पिछले सेक्टर तेरह वाले में जो अभी भी लगा हुआ है सेक्टर तेरह Dwarka, वहाँ पे साठ रुपये का था। फिर मैंने बोला छड्डो यार, और अभी तो नए लिए हैं, इतनी जल्दी क्या लेना, हम दो तो बंदे रहते हैं हम घर में। ये और कप्स हैं, सॉसेज हैं और इस तरीके की प्लेट्स फ्लेट्स हैं। स्पेशल राजस्थानी अचार, क्या बात है। ये देखें इन्होंने भी सैम्पलिंग के लिए रखा हुआ है, आओ सैम्पल चखो, अच्छा लगे दूसरा चखो, तीजा चखो, ना लगे तो दूसरा तीसरा चखो, पहले में मज़ा आ जाए तो ख़रीद लो। ये डिफरेंट सॉर्ट ऑफ सैम्पल्स हैं, आप देख लें। हलचल, हलचल राजस्थानी अचार। ये इस तरीके से टॉयज़ दुकानों पे भी मिल रही हैं और इस तरह से भी बंदे लगा के खड़े हुए थे। ये डिफरेंट ये मास्क लगे हुए हैं, देखो स्पाइडरमैन का है, ये भूतिया मास्क है, <laughs> बैटमैन का मास्क था। ये अमूल की आइसक्रीम वाइसक्रीम खाने का दिल करे, आइसक्रीम वाइसक्रीम खाओ आप, क्योंकि गर्मी तो इतनी हो रही है आपको पता ही है शाम के टाइम, और स्पेशली जब क्राउड ज़्यादा हो जाएगा और गर्मी हो जाएगी। ये आदिवासी हर्बल हेयर ऑयल, क्या बात है, दिवासी आदिवासी आदिवासी हर्बल हेयर ऑयल, ये इनका हर्बल हेयर ऑयल है। इनकी ज़्यादातर इंस्टाग्राम पे रील्स वील्स देखते रहता हूँ मैं। अब हम तो अपना नॉर्मल नारियल तेल इस्तेमाल करते हैं, बट ये भी आप देख सकते हैं। ये लास्ट में फिर क्रॉकरी सेक्शन आ गया, सेल सेल सेल, हर प्राइस साठ रुपये, वन पीस सिक्सटी रुपीज़, क्या बात है। तो ये प्लेट्स वगैरह हैं, ये सभी बढ़िया ऐसा ही क्वालिटी की थी। मतलब यहाँ से मैं लास्ट टाइम भी आया था इस मेले से, मैंने लिया था कुछ ना कुछ। तो ये सब सेक्शन में तो मेरे को बड़ा मज़ा आता है, और स्पेशली सेल है, फिक्स प्राइस है तो अच्छा है, कोई बार्गेनिंग का टेंशन भी नहीं। इनके रेट भी सही होते हैं, सामान भी ठीक है, मतलब उतना हाई क्वालिटी का नहीं है कि आप इनको गेस्ट को सर्व करें, बट ठीक होता है। That's my beautiful wife Sonia. तो ये बच्चे लेडीज़ का सेक्शन हो गया, लेडीज़ और बच्चों की हेयर पिंस वगैरह हैं, कुछ बालों वालों में लगाने के लिए वो सब चीज़ें। तो बस हम अभी निकल ही रहे थे यहाँ से, फिर बस एक मैं शॉर्ट वीडियो भी शॉर्ट के लिए यूट्यूब के लिए एक वो भी शूट कर लूँगा और बस फिर निकल जाएंगे। ये वाला सेक्शन भी रह गया था मेरे से, कुछ चीज़ें ना छूट जाती हैं तो उसको मैं बाद में कवर कर लेता हूँ जब दिखती रहती हैं। तो ये भी आप बच्चों के लिए अच्छा है, इस पर भी जंपिंग शम्पिंग हो सकती है। ये मनोरंजन रिंग गेम है, रिंग थ्रो गेम इसका नाम है, और पचास रुपये में इसको, इस पर सिक्स रिंग्स आपको देंगे, जो सामान पे आपका रिंग गिर गया वो आपका हो गया। उसके बाद ये देखो, ये भी फिफ्टी रुपीज़ है इसका, ये भी गेम है आपका, ठीक है। तो इसमें भी वही होता है, नीचे आपको पता ही है, ये दिखाता हूँ मैं, देखो इसमें बॉल्स दी जाएंगी, आप जितने टोटल काउंटिंग करके प्राइस मिलेगा आपको। ये फिर से दो जीप और है, ये अलग से थी, ये पहले नहीं दिखी मुझे तो मैं अभी कवर कर लेता हूँ जब दिख रही होती हैं। बस हो गया मेरा वीडियो यहाँ पे ख़त्म। ये इस पूरा एक नज़ारा सा आपको एक होल व्यू दिखाता हूँ। जायंट व्हील अभी लाइट चल गई, उसके पहले लाइट नहीं चल रही थी।
तो ये शुरू हो रखा है शाम को, मैंने बताया पाँच बजे से लेकर बारह बजे तक। ये जियाना आ गई है, उसने एक खिलौना ले लिया हंड्रेड रुपीज़ का, और कुछ मस्ती नहीं करी आज जियाना ने। Thank you, bye.